ये ठंड के मौसम में बार बार कुछ अच्छा चटपटा खाने का मन आपका भी करता है क्या? मेरा तो अक्सर करता है। कभी कभी मन करता है शाम का टाइम हो और कोई चाय के साथ कुछ अच्छा ही दे दे तो वाह वाह मज़ा ही आ जाए, बट ऐसा हो नहीं सकता। कुछ खाने का मन हो तो खुद ही उठना पड़ता है और खुद ही बनाना पड़ता है। तो आज ऐसे ही एक बहुत ही अमेजिंग रेसिपी लेके आई हूँ, या यूँ कहूँ बहुत फेमस रेसिपी, दिल्ली के फेमस जो हर जगह आपको दिल्ली में ये स्ट्रीट फूड मिलेगा, राम लड्डू। बहुत ही आसान तरीका और बहुत ही परफेक्ट रेसिपी आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए फटाफट से बना लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे सिर्फ दो तीन चम्मच के करीब मैंने यहाँ चने की दाल ली थी और यहाँ पे एक कप से थोड़ी ज़्यादा मैंने यहाँ पे ली है, या यूँ कहूँ एक कप ही ली है मूंग की दाल। बिना छिलके वाली मूंग की दाल है ये, और चने की दाल बस दो तीन चम्मच की करीब ही है और एक कप पूरी पूरी यहाँ पे मैंने मूंग दाल ली है। अच्छे से इनको क्या करेंगे, धो के साफ़ करेंगे और फिर एक डेढ़ घंटे के लिए हम इनको भिगा के छोड़ देंगे। तो बस जब भीग जाएगी बहुत अच्छे से, लेकिन भिगाने से पहले इनको बढ़िया मसल मसल के साफ़ करना है, क्योंकि दाल में कई बार बहुत सारी गंदगी लगी होती है और वैसे भी बाहर की, अगर वैसे तो ये पैक्ड वाली है, टाटा संपन्न मैं यूज़ कर रही हूँ, लेकिन फिर भी आपको धुलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छे से पूरी शिद्दत के साथ इसको हमको साफ़ करना है ताकि कहीं भी कोई गुंजाइश ना रह जाए किसी भी तरीके की इम्प्यूरिटी की। तो देखिए अच्छे से साफ़ कर लेंगे, दो से तीन बार साफ़ करूँगी मैं इसको और फिर देखिए साफ़ पानी में मैंने इसको सोक कर दिया है। बस एक डेढ़ घंटे के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। एक घंटे बाद किचन में आएंगे तो देखिए दाल अच्छे से फूल गई है, ऐसे तोड़ रहे हैं तो टूट भी रही है। अब इसका सारा पानी निकाल देंगे, पूरी तरीके से पानी निकाल देंगे और इसको मिक्सर जार में देखिए ट्रांसफ़र कर लेंगे। जब ट्रांसफ़र किया तो उसमें दो हरी मिर्च भी डाल दी है और कुछ भी नहीं डाला मैंने, बस बिना पानी के, जितने पानी में वो सोख थी बस उसी तरीके से। अगर आपको लगे कि पानी डालने की ज़रूरत है तो एक चम्मच डालिएगा बस, उससे ज़्यादा नहीं। गाढ़ा गाढ़ा देखिए इसको मैंने पीस लिया है, हल्का सा दरदरा रखना है, बहुत ज़्यादा वैसा नहीं करना है, बिल्कुल स्मूथ चिकना भी नहीं है ये, और दरदरे से तो फाइन ही है। बस इसमें स्वादानुसार या श्रद्धा अनुसार अपनी नमक डालना है। अब कुछ लोग क्या करते हैं, इसमें इनो सोडा डाल देते हैं, नहीं, कुछ भी नहीं डालना है। प्योर मतलब प्योर रखेंगे, जो ट्रेडिशनल वे है वैसे ही बनाएंगे और अपने हाथों का इस्तेमाल करेंगे इसको फ्लफ़ी करने के लिए, यानी कि इसको फेंटने के लिए। तो देखिए पहले मैंने चम्मच से, क्योंकि नमक मिलाया था, मिक्स कर लिया अच्छे से और उसके बाद चम्मच को रख देंगे साइड में और भारतीय महिलाओं के तरीके से अपने देसी स्टाइल पे उतर आएंगे और इसको इस तरीके से हाथ से फेंकते हुए, देखिए साइड में फेंकते हुए कम से कम मैंने 10 मिनट तक फेंटा था। फेंटने से जितनी क्वांटिटी रेडी की थी ना, डबल क्वांटिटी हो गई और बस भर गई है उसमें हवा। फटाफट से इसको तेल में डालते जाएंगे और जैसे ही डालेंगे देखिएगा ये गुब्बारे की तरीके से फूल के डबल साइज़ के हो जाएंगे और सब ऊपर बढ़िया से स्विमिंग करने लगेंगे। यहाँ मैंने मोटे तले की अपनी लोहे की कढ़ाई ले ली है, ये बहुत ही पुरानी कढ़ाई है मेरी।
और इसमें अच्छे से तेल को यानी कि रिफाइंड ऑयल को गर्म होने रख दिया था। जब अच्छा गर्म हो गया मतलब तेज, तो गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया। देखा आपने कैसे गुब्बारे की तरीके से ऊपर आ गए और तुरंत चलाना नहीं है, इनको ऊपर आने देना है भाई, आराम से ये भी फूल लें जितना इनको फूलना है। आजकल तो वैसे भी जरा जरा सी बातों पे बहुत लोग फूल जाते हैं, तो इनको भी फूलने का मौका देते हैं। तो देखिए कितने अच्छे ये फूल गए हैं और जब ये इसी तरीके से फूल जाएंगे तब हम इनको थोड़ा डांस करा देंगे खौलते हुए तेल में और इन पे एक अच्छा कलर आ जाएगा ना, तब तक के लिए हमको इनको इस इसी तरीके से इसमें फ्राई करना है। और देखिए हल्का सा कलर आया ना, बस परफेक्ट। इसी तरीके से हम इनको एक एक करके निकाल लेंगे और बचे हुए भी सारे रेडी कर लेंगे। अब मैंने एक कप मूंग की दाल और दो से तीन चम्मच चने की दाल ली थी। इसमें प्लेट भर के बन गए, क्योंकि दाल को जब हमने फेंटा पाँच छः सात मिनट के लिए, या यूँ कहूँ मैंने तो पूरा दस मिनट के लिए फेंटा था। फेंटने से क्या हुआ, इतनी ज़्यादा वो फूल गई कि डबल क्वांटिटी हो गई, जितनी थी उसकी डबल क्वांटिटी हो गई, तो उससे बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हमारा स्नैक बन के तैयार हुआ। और ये राम लड्डू आप लाजपत नगर दिल्ली में चले जाइए, हर आपको कई जगह बड़े फेमस मार्केट में ना दिल्ली में जगह जगह पे आपको राम लड्डू के नाम से ये मिलता है स्ट्रीट फूड, और लंबी लाइन लगी देखेंगे। इनको मूली के लच्छों के साथ ट्रेडिशनली सर्व किया जाता है और इसकी चटनी भी थोड़ा अलग तरीके से बनती है जिसमें मूली के पत्ते भी जाते हैं। धनिया होती है, मूली के पत्ते होते हैं, उसमें लहसुन होता है, अदरक होता है, हरी मिर्च होती है। तो कुछ इसी तरीके से मैंने भी रेडी की है और बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आ, मेरे मुंह में पानी आ रहा है, मन कर रहा है फटाफट ये ख़त्म करूं और सबसे पहला भोग मैं ही लगा दूं, लेकिन ऐसा नहीं किया था। पहला भोग मैं पतिदेव से ही टेस्ट करवाती हूँ। जब भी कुछ बनाती हूँ तो जो उसकी टेस्टिंग होती है ना, कभी-कभी वो बोलते हैं तुम कुछ भी बनाती हो टेस्टिंग के लिए मेरे पास ले आती हो, तो यस वो ऑनेस्ट रिव्यू देते हैं, अच्छा बना है कि नहीं बना है, तो इसलिए सबसे पहले मैं उनको ही सर्व करती हूँ। तो पहले अच्छे से आपको भी दिखाते हैं। देखिए फटाफट से मैंने सारे सेक लिए हैं और गर्मा गर्म, और ये इतने अंदर से सॉफ्ट है, बाहर से क्रिस्पी है, अंदर से सॉफ्ट है ना, बिल्कुल मुंह में रखो घुल जाए, इतना टेस्टी बनता है। सिर्फ फेंटने का तरीका आना चाहिए और दूसरा कुछ भी नहीं आपको मिलाना है, ना इनो मिलाना है, ना सोडा मिलाना है, ना हींग मिलानी है, कुछ भी नहीं, और इसका स्वाद लाजवाब होता है। तो देखिए मूली के लच्छे, धनिया की पत्ती सब ढेर सारी डाल दी। मूली के लच्छे तो बिल्कुल ही प्रॉपर डाले जाते हैं। और देखिए यहाँ पे थोड़े से मैं मसाले और अपनी तरफ से ऐड कर रही हूँ। मैंने यहाँ भुना जीरा डाला है, कुछ बेसिक मसाले जो होते हैं, भुना जीरा, यहाँ पे चाट मसाला डाल दिया मैंने। और उसके साथ साथ हम यहाँ पे अगर आप तीखा पसंद करते हैं ना तो थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाल दीजिए। पहले मैंने थोड़ा सा, क्योंकि मूली के लच्छों में कुछ भी नहीं था तो मैंने हल्का सा काला नमक डाला है, क्योंकि राम लड्डू में तो नमक था ही, तो बस ऊपर से जो स्टफिंग रख रहे हैं उसके लिए। और ये गई ढेर सारी इमली की चटनी, एक खट्टा मीठा तीखा प्रॉपर जो टेस्ट होता है ना स्ट्रीट फूड वाला, बहुत अच्छा मिलने वाला है और बहुत कम मेहनत में बहुत ही लाजवाब और बहुत ज़्यादा नाश्ता बन के तैयार हो जाता है। और देखिए जो मैंने चटनी की बात की थी, स्पेशल चटनी है ये।
इसको भी इसी में डालूंगी, अच्छे से चटनी डालूंगी, कोट करूंगी, इमली की चटनी, खट्टी चटनी, मीठी चटनी, तीखी चटनी, लाल मिर्च भी डाल के और चटपटा बना दूंगी। थोड़े और लच्छे डाल देती हूँ और बस देखिए मेरा दोना तो हो गया है तैयार। और मन तो कर रहा है कि सबसे पहले फटाफट से इसका भोग लगा दूँ, मैं जल्दी जल्दी से खा लूँ। बहुत ही अच्छे बनते हैं, आप यकीन मानिए, आप किसी को भी खिलाएंगे ना, एक बार खाते ही ना, एक पीस खाते ही कोई भी बोलेगा वाह बहुत अच्छे बने हैं, मज़ा आ गया। तो बस देखिए मैं पास से भी दिखा देती हूँ, सब पे इक्वल कलर आया है, आप देख सकते हैं। और सिर्फ और सिर्फ मेरी जो छोटी-छोटी सी मैंने टिप्स दी हैं कि ज़्यादा देर दाल को मत भिगाइए, एक डेढ़ दो घंटे सफिशिएंट होते हैं और बस फेंटेंगे जितना अच्छा उतना अच्छा आपका रिजल्ट आएगा। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मेरी ये छोटी-छोटी सी टिप्स अच्छी लगती हैं तो कमेंट करके बताना मत भूलिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, सपोर्ट करिएगा। Thank you.